हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं the victor poem English class 6। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस पोएम को। इस पोएम में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि पॉजिटिव थिंकिंग क्या होती है। अगर हम या हमें लाइफ में सक्सेस होना है तो हमें पॉजिटिव थिंकिंग की पावर को जानना पड़ेगा। तो जो कवि है इसमें पॉजिटिव थिंकिंग के बारे में बता रहे हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। This poem is about the power of positive thinking. इस पोएम में बताया गया है कि जो पॉजिटिव थिंकिंग है उसके क्या पावर है, या जो पॉजिटिव थिंकिंग है वो हमारे लिए किस तरह से बेनिफिशियल है। Here the poet explain how a belief in oneself bring success. इसमें जो कवि हैं वो कह रहे हैं कि अगर हम अपने आप पर बिलीव करते हैं, भरोसा करते हैं, तो किस तरह से हम लोग सक्सेस बन सकते हैं, या किस तरह से अगर हम अपने ऊपर बिलीव करते हैं या भरोसा करते हैं तो किस तरह से हमें सक्सेस मिलती है। Whereas a negative attitude can lead to the failure, failure, ठीक है। अगर हम निगेटिव थिंकिंग सोचते हैं तो ज़्यादा चांसेस हैं इसके कि अगर हम लोग कोई काम कर रहे हैं तो उसमें ज़रूर फेल हो जाएंगे। तो इसमें क्या है, बेसिकली जो पोएट है वो पॉजिटिव थिंकिंग के बारे में बता रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं। पहला जो लाइन है इसमें बोल रहे हैं poet, if you think you are beaten you are. अगर आप अपने आप से सोचते हो you are beaten, beaten का मतलब है कि हारा हुआ, ठीक है। अगर आप अपने आप को सोचते हो कि मैं हारा हुआ हूँ या किसी से छोटा हूँ, तो आप क्या सोचते हो, निगेटिव थिंकिंग है, ठीक है। ये निगेटिव थिंकिंग है और ये आपके साथ होगा जरूर कि आप क्या हो, हारे हुए हो, ठीक है। If you think you are dare not you don't. अगर आप सोचते हो आपके पास क्या है, साहस नहीं है, तो बिल्कुल भी आपके पास साहस नहीं रहेगा कोई भी काम करने के लिए, ठीक है। यानी इसमें कहने का मतलब है अगर हम जिस तरह से सोचते हैं, जो लाइफ है उसी तरह से हमारे साथ होता है, ठीक है। If you like to win but think you can't, it almost a cinch you want. यानी इसका मतलब है अगर आप सोच रहे हैं कोई भी काम करें, आप सोच रहे हैं कि मैं क्या हो जाऊंगा, मैं जीत जाऊंगा, ठीक है, मैं क्या, क्या हो जाऊंगा, विन हो जाऊंगा, ठीक है। लेकिन आप एक तरफ से और सोच रहे हैं कि और थिंक you can't, यानी आप और सोच रहे हैं कि मैं इसको काम को कर भी नहीं पाऊंगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि आपको इस काम को करने में फेल्यूर जरूर मिलेगी, ठीक है। अगर हम अपने आप पर बिलीव करते हैं, भरोसा करते हैं कि अगर मैं पार्टिकुलर कोई काम कर रहा हूँ तो क्या हो जाएगा, अगर मैं उससे, उसमें अगर मैं पॉजिटिव हूँ तो मैं क्या हो जाऊँगा, उसमें सक्सेस हो जाऊँगा। लेकिन इस लाइन में क्या बता रहे हैं, अगर आप सोच रहे हैं कि मैं जीत जाऊंगा, लेकिन आप कभी कभार सोचते हैं कि मुझसे नहीं होगा या मैं, मेरे बस की बात नहीं है या मैं नहीं कर सकता, तो हालांकि ये रियल बात है, तब आप कर भी नहीं पाएंगे, ठीक है, आप बिल्कुल हार जाएंगे।
अब नेक्स्ट जो स्टैंजा है क्या कह रहा है, पढ़ते हैं। If you think you will lose you are lost. अगर आप सोचते हैं कि आप हार जाएंगे तो बेसिकली यह जाहिर सी बात है कि आप जरूर हार जाएंगे। For out in the world we find success begin with the fellow's will. यानी सक्सेस हमें कब मिलती है? आप कहीं भी वर्ल्ड में जाएंगे, पूरी दुनिया में जाएंगे, हमें एक ही चीज़ से सक्सेस मिलती है। हमें क्या करना पड़ता है? हमें अपने आप में विल यानी करने की क्षमता जगाना पड़ता है। यानी हमें या हम कुछ भी काम करना चाहते हैं, हमें क्या करना पड़ेगा? हमें अपने अंदर विल पावर को जगाना पड़ेगा, तभी हम लोग उस काम को कर पाएंगे। It's all in the in the state of mind. ये जो सारे चीज़ें हैं वह माइंड के स्टेट पर डिपेंड करता है, ठीक है। अगर हमारा स्टेट ऑफ माइंड क्या है, ठीक है, हम सही से पॉजिटिव थिंकिंग कर पा रहे हैं या सही से हम किसी चीज़ को आ, क्या कर पा रहे हैं, उसको अपने साथ रिलेट कर पा रहे हैं, ठीक है, या हमारे अंदर कुछ बिलीव है, तो हम क्या कर सकते हैं, उस काम में जरूर सक्सेस होंगे जो भी काम आप करना चाहते हो। लेकिन अगर कोई काम करना चाहते हो, आपके अंदर निगेटिविटी है, तो बिल्कुल भी आप उसमें फेल हो जाओगे, बिल्कुल भी सक्सेस नहीं हो पाओगे, ठीक है। इसमें कहने का मतलब यह है। जो थर्ड स्टेंजा है क्या बोल रहा है, if you think you are outclassed you are. अगर आप सोचते हैं कि मैं क्या हूँ, दूसरों से छोटा हूँ या मेरे बस की बात नहीं है, तो आप रियली में वो काम नहीं कर पाओगे। You have got to think high to reach. आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपना सोच बनाना पड़ेगा कि हाँ मैं इस काम को अच्छे से कर सकता हूँ। आपके अंदर कॉन्फिडेंट लाना पड़ेगा या कॉन्फिडेंट बनाना पड़ेगा तब कि मैं इस काम को कर सकता हूँ, तभी आप क्या कर सकते हो, हाई टू राइज, या तभी भी आप क्या कर सकते हो, उठ सकते हो या दूसरों से ऊपर हो सकते हो। If you have got to be sure of yourself before you can ever win the prize. यानी अगर आप कोई भी प्राइज जीतते हो या अभी कोई भी काम करने जा रहे हो, ठीक है, आपको अपने आप पर श्योर होना है कि हाँ कि मैं एक काम कर लूँगा, ठीक है। Life battles don't always go to the stronger और फास्टर मैन। यानी जो लाइफ है वह हमसे आगे कभी भी नहीं जा सकती। अगर हम चाहें तो अपने अकॉर्डिंग लाइफ को जी सकते हैं। बट सूनर और लेटर, लेकिन कभी जल्दी में या कभी उसके बाद क्या होता है, the man who wins is the man who think he can. यानी इसमें कहने का मतलब है कि वही इंसान जीतता है जो सोचता है कि मैं इस काम को अच्छे से कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ तक जो पोएम थी, ठीक है, इसमें यही बताने की कोशिश की गई है कि अगर हमें किसी को किसी काम को अगर हम लोग कर रहे हैं तो हमारे अंदर पॉजिटिव थिंकिंग रहनी चाहिए। दूसरी बात, हमारे अंदर अपने ऊपर बिलीव होना चाहिए, कॉन्फिडेंस होना चाहिए, और हमारे अंदर क्या होना चाहिए, एक तरह की अपने ऊपर भरोसा होना चाहिए कि हाँ मैं इस काम को कर सकता हूँ, तभी क्या होगा, आप किसी काम को करोगे तो उसमें आपको सक्सेस मिलेगी। ना कि अगर हम इस तरह से कहते हैं कि नहीं मैं शायद ये काम नहीं कर पाऊंगा, मेरे बस की बात नहीं है, तो आप क्या कर रहे हो, निगेटिविटी को दावत दे रहे हो या अपने अंदर निगेटिविटीज को सोच रहे हो। तो ये क्या है, आपको फेलूर तक ले जाएगा या, या आप किसी भी चीज़ में सक्सेस नहीं हो सकते हो। तो हमें क्या करना चाहिए, हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग रखना चाहिए। ओके, सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you so much.